ना आपके बच्चों को पढ़ाना हमें, ऐसे संस्कार वाले बच्चों को हमें नहीं पढ़ाना जो हमारे है ना मंदिरों को तोड़ेंगे, मस्जिदों को तोड़ेंगे, मंदिरों को तोड़ेंगे और नॉन वेज लेकर के आएंगे।
नहीं बिठा, फोन करना था या नहीं? सर 3 महीने से ऐसा कुछ नहीं है। सुनिए, हम बच्चों को
आपने कई बार नॉन वेज भेजा है,
इस
दोस्तों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी सोशल मीडिया पर एक वीडियो बहुत ही तेज़ी के साथ वायरल हो रही है, जिसमें एक प्रिंसिपल जो है वो एक छोटे से बच्चे के ऊपर ऐसे ऐसे इल्ज़ामात लगा रहा है जिनके ऊपर जो है ना यकीन करना नामुनासिब है। वो वीडियो हम आपको दिखाएंगे इस वीडियो के अंदर ही। आप देख के खुद अंदाज़ा लगाइएगा क्या वो बच्चा इस तरह से जो है अल्फाज बोल सकता है। आज हिंदुस्तान के अंदर जो मुसलमानों के ख़िलाफ़ चीज़ें की जा रही हैं कुछ कथाकथित लोगों की वजह से, इन्हीं सब बातों पर, इन्हीं सब टॉपिक पे बात करेंगे। सबसे पहले आइए हम वो वीडियो देख लेते हैं। उस वीडियो में वो जो प्रिंसिपल है वो प्रिंसिपल उस छोटे से बच्चे पर क्या क्या इल्ज़ामात लगा रहा है, आइए सबसे पहले हम देख लेते हैं ये वीडियो।
आपने बच्चों को बिठाना था तो आपने मुझे सुबह फोन करना था या नहीं?
नहीं पढ़ाना था हमें, ना आपके बच्चों को पढ़ाना हमें, ऐसे संस्कार वाले बच्चों को हमें नहीं पढ़ाना जो हमारे है ना मंदिरों को तोड़ेंगे, मस्जिदों को तोड़ेंगे, मंदिरों को तोड़ेंगे और नॉन वेज लेकर के आएंगे।
नहीं, क्लास में नहीं बिठा, फोन करना था या नहीं? सर 3 महीने से ऐसा कुछ नहीं है। सुनिए, हम बच्चों को
आपने कई बार नॉन वेज भेजा है, बच्चा आपका
इस
नॉन वेज की बात कर रहे हैं।
कह रहा है कि मैं नॉन वेज लेकर के आता हूँ, मैं सबको नॉन वेज खा करके मुसलमान बनाऊंगा, ये बच्चा कहता है आपका।
हम्म। और ऐसे बच्चों को नहीं पढ़ाना है जो बच्चे मंदिरों को तोड़ते हैं। मतलब जो लोग मंदिरों को तोड़ते हैं, उसमें बच्चे का क्या मामला है भाई?
इस चीज को आप इसको इस तरह से बोल ही नहीं, क्योंकि इसकी आवाज नहीं, इसकी
ये तो आप ही कुछ नहीं बोल सकते, आप लगातार परेशान कर रहे हैं। हम cbse की मीटिंग में बैठे हुए हैं, आपसे ज्यादा हमारा काम वो है।
सुनिए, ये बच्चा मेरा जितना भोला है ना,
सुनिएगा, बहुत भोला है, आप भी
देखिए छोटा सा बच्चा है,
पूरी
बहुत भोले हैं।
मासूम सा बच्चा।
कॉलोनी में इसके बारे में कोई उंगली नहीं उठा सकता।
आपने कहा कि आपका बच्चा नॉन वेज लेकर के आया था पहले, आपने फौरन मना कर दिया हमारा बच्चा नॉन वेज लेकर नहीं आता, वो कह रहा है मैं लेके आया हूँ।
जी बताइए, नहीं लाया। बरी की बिरयानी बनाई थी हमने।
ये बोला है, अरे ये बोल रहा है आपका बच्चा मैं लेके आया हूँ नॉन वेज,
कब लाया बेटा? उनकी सर उनकी आवाज तक नहीं निकलती।
आपने बताया था ना कल।
दोस्तों आपने वीडियो देखा जो है ना, 1-1.5 मिनट के आसपास का वीडियो है, बाकी तो लंबा वीडियो है, लेकिन इसी वीडियो में इतनी ही हिस्से में समझ में आ चुका है कि ये जो प्रिंसिपल है ना, इसकी मानसिकता क्या हो रही है। ये प्रिंसिपल जो है छोटे से बच्चे के ऊपर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा रहा है कि ये मंदिर तोड़ेगा। क्या भाई आपने सुना ये मंदिर तोड़ने की बातें कर रहा है?
हम्म। बिल्कुल।
कि आपको लगता है ये छोटे से बच्चे के दिमाग में ये सब चीज़ें आती भी होंगी?
बिल्कुल आ ही नहीं सकती, उस बच्चे के अंदर इतनी समझ ही कहाँ है।
भाई तो मुश्किल से 10 से 12 साल का बच्चा है वो, है ना।
10 से 12 साल भी उसकी उम्र नहीं है, उससे कम ही है।
हाँ, और जो है नॉन वेज की बात कर रहे हैं प्रिंसिपल साहब के स्कूल में जो है नॉन वेज लेके आया बच्चा। अरे भाई नॉन वेज की वजह से आप बच्चों को नहीं पढ़ाओगे क्या? और नॉन वेज खाना कब से गलत हो गया? इस देश की आबादी 150 करोड़ होने जा रही है और उस 150 करोड़ की आबादी में आप अगर प्रतिशत निकालेंगे ना तो नॉन वेज खाने वालों का प्रतिशत मुसलमान नहीं है ज़्यादा, वो गैर मुस्लिम ही निकल के आएंगे।
और उसके बावजूद भी जो है आप लोग मुसलमानों को सिर्फ़ और सिर्फ बदनाम करने के लिए कि मुसलमान नॉनवेज खाने की वजह से आप बच्चे को जो है स्कूल से निकालने की बातें कर रहे हो। तो क्या भाई ये जो मामला है, ये आप इस मामले को देख रहे हैं कि आज हिंदुस्तान में कैसे हालात बनते जा रहे हैं, इससे काबू पाने के लिए हम लोगों को जो है क्या करना चाहिए, हमारी आवाम को क्या करना चाहिए, इस ताल्लुक से थोड़ी सी आप अपनी तरफ से वजाहत करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब से इस वीडियो को मैंने देखा है, मेरे पास जब से ये वीडियो आई तब से इस वीडियो को देखने के बाद बड़ा मुझे अंदर से तकलीफ़ हुई, बड़ा अंदर से शर्म भी आई कि हम और हमारी कौम कहाँ पहुँच गई है, हमने अपने हालात कैसे बना लिए हैं कि इस दौर में हमारे साथ इतना जुल्म, इतनी ज़्यादती हो रही है।
जी,
हमारे बच्चे हो गए, हमारे बड़े हो गए, हमारे नौजवान हो गए, हमारी औरतें हो गई, हर किसी के साथ किसी न किसी तरीके से अलग अलग तरीक़ों से अलग अलग तरह से जुल्म किया जा रहा है। कभी किसी को गाय के नाम पर मारा जा रहा है, किसी को गोश्त, कोई भी वो बीफ खा ले तो मारा जा रहा है, शक की बुनियाद पर मारा जा रहा है। हमारी बहन बेटियों के साथ बदतमीज़ी हो रही है, खुलेआम उनके बुरखे खींचे जा रहे हैं। स्कूलों के हालात आपके सामने नज़र आ ही रहे हैं। बहुत सारे स्कूल कर्नाटका की तरफ से भी अभी बहुत सारी वीडियोज़ आई जहां बैन तक लगा दिया गया तो हमें इस चीज़ की बड़ी तकलीफ़ इसलिए होती है कि हम इस मुल्क में जो रह रहे हैं ये अमन पसंद लोगों का मुल्क था इस मुल्क में हमने जो है, हम किसी मजबूरी के तहत इस मुल्क में नहीं रह रहे हैं, हम इस मुल्क में बाई चॉइस रह रहे हैं।
बुरके के ऊपर। जी। बेशक।
हम जब ये देश आज़ाद हुआ, जब इस देश का बंटवारा हुआ, बंटवारे के वक्त हमारे पास था मौका कि हम इस मुल्क को छोड़ करके जो मुसलमानी हुकूमत वाले मुल्क थे उसमें जा सकते थे, मगर हमने उस मुल्क को ठुकरा दिया क्योंकि हम अमन पसंद लोग थे। हम तमाम धर्मों का एहतराम करते हैं, इस वजह से हमने इस मुल्क में रहना पसंद किया क्योंकि ये हमारा देश जो है बहुत प्यारा वतन है।
बेशक।
हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि इस मुल्क हिंदुस्तान से मुझे मोहब्बत की बू आती है और इस मुल्क हिंदुस्तान में बहुत सारे हमारे औलिया अल्लाह मौजूद हैं।
बेशक।
तो हमें इस मुल्क से बेपनाह मोहब्बत, बेपनाह इश्क, बहुत बेपनाह प्यार है। तो हम कभी भी नहीं चाहते कि हमारे साथ इस तरह का भेदभाव हो। क्यों हो भाई? जिस तरह से आप बाशिंदे हैं उसी तरह से हम भी बाशिंदे हैं।
और
जिस तरह से आपने क़ुरबानियाँ दी हैं इस देश को आज़ाद कराने के लिए, इसी तरीके से हमारे असलाफ़ ने भी क़ुरबानियाँ दी हैं।
बेशक।
अब मैं ये कहना ये चाहता हूँ कि अब इस तरह की जो परेशानियाँ आ रही हैं तो इससे बचने का ज़रिया ये है, इससे बचने का तरीक़ा ये है कि जो भी लोग हमारे मुसलमान भाइयों में जो भी लोग तालीमी इदारों के लिए, तालीमी कॉलेज के लिए, यूनिवर्सिटी के लिए जो मेहनत कर रहे हैं उनका सपोर्ट किया जाए, या तो फिर ख़ुद मेहनत करें, इस तरह के स्कूल बनाएं, इस तरह के कॉलेजेस बनाएं।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
और अगर ख़ुद नहीं भी बना सकते तो कम अज़ कम जो लोग इस चीज़ के लिए आगे बढ़कर निकले हैं, जो बना रहे हैं, उनके साथ ताउन करें, उनके साथ खड़े हों, ताकि हमारे बच्चों का मुस्तकबिल बने। इस तरह से क्या हालात बन रहे हैं, वो छोटा सा बच्चा, ये आगे चल के वीडियो वायरल हो रही है, ये सोशल मीडिया का दौर है, आज नहीं तो कल वो बच्चा भी उस वीडियो को देखेगा, उसके जहन में किस तरह की बातें पैदा होंगी।
बिल्कुल
वो मासूम सा छोटा सा बच्चा है, उसके अंदर तो ये उसको ये भी नहीं पता है अभी कि मुसलमान क्या होता है और हिंदू क्या होता है, क्रिश्चियन क्या होता है, उसको इस चीज़ की भी समझ नहीं है।
बिल्कुल
उसको तो अभी से मंदिर मस्जिद की भी सही से समझ नहीं है। उस बच्चे पे इस तरह से झूठे इल्ज़ामात लगाना, इस तरह से उसके माँ को ज़लील करना, और भी दूसरी औरतों के पीछे से आवाज़ आ रही है, वो इस तरह की बातें कर रही हैं कि आपको माफ़ी मांगना चाहिए सर से, आपके बच्चे ने इस तरह से चीज़ें की हैं, जबकि उस बच्चे की माँ ये कह रही है कि मैं इसे नॉनवेज ले करके नहीं भेजती हूँ, वो सोयाबीन की सब बिरयानी बनती है, वेज बहुत सारी तरह तरह से बिरयानियाँ बनती हैं, तो माँ बाप अपने बच्चों को अच्छा खाना देने के लिए बिरयानी के नाम पर दिया करते हैं कि स्कूल ले जाने के लिए, वरना सबको ये पता है कोई भी अपने बच्चे को गोश्त वगैरह लेकर के स्कूल में कभी भी नहीं भेजता है।
बिल्कुल
हाँ, वेज बिरयानी हो गई, अंडे वगैरह की बिरयानी हो गई, दुनिया भर की चीज़ें खाने के लिए भेजता है। और ये भेजना गलत भी थोड़ी है, ये हिंदुस्तान है, यहाँ हर तरह के लोग रहते हैं, हर धर्म के लोग रहते हैं, यहाँ खुली आज़ादी है, जो जिसको चाहे वो खाए, जिसका जो मन करे वो खा सकता है, किसी पे पाबंदी थोड़ी है। मगर जानबूझकर हमारे ऊपर ये पाबंदी लगाना, हमारे ख़िलाफ़ इस तरह की बातें करना, ये सरासर गलत है और हम इसका पुरज़ोर इसकी मज़म्मत करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। तो दोस्तों, जैसा कि हमें हाफिज़ कैफ साहब ने जो है ये सारी चीज़ें बताई कि मुसलमानों को आज के इस पुरफतन दौर में जो है ना तालीम के हवाले से बहुत ही ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। मैं एक आपको जो है ना एक दो लोग हैं ऐसे जो काम कर रहे हैं इस फील्ड के अंदर। एक हमारे जो है वली रहमानी साहब का आपने नाम सुना होगा, उन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त एक यूनिवर्सिटी बनाई है। और उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो है ना आपसे हमसे मिलके सब ने जो है ना आपस में चंदा करके एक बहुत ही बड़ी यूनिवर्सिटी खड़ी कर दी। क्या ऐसा हम लोग नहीं कर सकते? कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो हमें जो है ना आगे आना होगा इन चीज़ों के लिए तालीम के हवाले से, ताकि हमें किसी के ऊपर डिपेंड ना रहना पड़े। और यही हाल हुआ है पिछले कई सालों में। ये मान के चलिए एक पूरी एक जो है ना 50 साल वक्त में कि जो है ना मुसलमानों को तालीम से दूर कर दिया गया, मुसलमानों को ब्यूरोक्रेसी से दूर कर दिया गया। आप देखिए जितने भी ये महकमे हैं, इन महकमों में आपको मुसलमानों की जो भागीदारी है ना वो बहुत कम मिलेगी। और उसके साथ साथ आप देखिए राजनीति में भी जो है ना बहुत ही ज़्यादा मुसलमानों की भागीदारी कम है, जिसकी वजह से हमारी आवाज़ उठाने वाला कोई है ही नहीं। अब जाकर कुछ लोग हमारे राजनीति में जो है ना एक्टिव हुए हैं, लेकिन कहने का मतलब ये है कि मुसलमानों को राजनीतिक तौर पर, इल्मी तौर पर मजबूत होना पड़ेगा, तब जाकर मुसलमान किसी तरीके से स्टेबल हो पाएगा। वरना हिंदुस्तान में जो मुसलमानों के हालात हैं जैसे आज हैं, ये बहुत अच्छे हैं।
अगर इसी तरीके से चलता रहा तो हिंदुस्तान में मुसलमानों के हालात बद से बदतर हो जाएंगे अगर तालीम के ऊपर काम नहीं हुआ। दोस्तों, आपने इस वीडियो में जो amroha वाला मामला देखा, जो प्रिंसिपल ने बच्चे के साथ बदसलूकी की और उस पर ज़बरदस्ती के जो है इल्ज़ामात लगाए। आइए दोस्तों, मैं आपको एक वीडियो और दिखाता हूँ। उस वीडियो में हमारे फ़रहान याहिया साहब जो हैं हिंदुस्तान लाइव वाले, वो amroha पहुँचे और amroha में उन्होंने उसकी बच्चे की माँ से बात की। आइए वो वीडियो देखते हैं।
बता सकती हैं कि कल आपके साथ हिल्टन पब्लिक स्कूल जो है रोड पर क्या हुआ था?
हाँ सर, 2 तारीख क्या बात है सर, ये 2 तारीख को मेरी तबीयत खराब हो रही थी, मैं अपने बच्चों को स्कूल छोड़ने नहीं जा पाई।
जी।
तो इन्हीं का भाई है बड़ा मोनिस है सर, तो वो उनको छोड़कर आया था स्कूल में। अब वो आ गया था, उनसे कोई बात नहीं हुई ऐसी, वो तो छोड़कर यहाँ आ गए घर पे। फिर इन्होंने मुझे भी कोई ऐसी इन्फॉर्म नहीं मिली स्कूल से, तो 12:50 पे स्कूल से फोन आता है मेरे पास कि आप कल आ जाना, सर को बात करनी है आपसे। तो मैं वहाँ, मैंने तबीयत खराब थी, मैंने सोचा पता नहीं क्या बात है, आज ही जाऊँ मैं। फिर भी मैं स्कूटी लेके अपनी गई स्कूल। और जैसे ही स्कूल गई तो ना मुझे वहाँ प्रिंसिपल सर मिला, ना कोई टीचर्स मिली, मुझसे किसी ने बात करनी नहीं चाहिए। और 1 बजे के टाइम जब छुट्टी का टाइम हुआ तो मेरा बच्चा आया, बहुत ही ज़्यादा बुरी कंडीशन में था सर, उनका चेहरा भी बहुत ज़्यादा सुराख हो रहा था, बहुत होपलेस हो रहे थे ये। तो मैंने इनसे पूछा बेटा क्या हुआ, 10 मिनट पहले ही आ गए थे ये क्लास छूटने से। मैंने कहा अभी तो आपकी क्लास है, क्लास अटेंड करो, आप क्यों आए इतनी जल्दी, अभी आपकी क्लास चल रही है। तो ये कह रहे इन्होंने कुछ बोला नहीं सर, डरे हुए थे काफ़ी, इन्होंने कुछ बोला ही नहीं मुझसे।
जी।
फिर जब छुट्टी बच्चे सारे निकल चुके बाहर को, तो मैं स्कूल में ही रही। मैंने इनसे सब बातें पूछी, बेटा क्या बात है, आप क्यों इतनी जल्दी आए थे क्लास छोड़ के? तो इन्होंने बताया कि मुझे आज पूरे दिन बंद रखा है कमरे में, मुझे पूरे दिन रूम में इन्होंने बंद रखा है, मुझे पढ़ने नहीं दिया, मेरा बैग लिया है और मुझे मारा भी था, वीडियो बनाई है मेरी, झूठ झूठ बुलवा रहा है मुझसे कि आप ये बोलो आप स्कूल को बम से उड़ाना चाहते हो, ये बुलवा रहे थे इनसे झूठ झूठ स्कूल के प्रिंसिपल अवनीश शर्मा। तो इसे बुलवा के और इनसे पहले ही किसी टीचर को इनकी क्लास में भेज दिया गया कि बच्चों इनके बारे में बताना गलत सलत बातें। फिर बाद में इनकी वीडियो बना के वो स्कूल में बच्चों की क्लास में गए, वहां जाके उन बच्चों से वीडियो बनाई है और उनसे बुलवाया है इन्होंने गलत सलत इनके क्लास के बच्चों से।
अब इसमें आप क्या चाहती हैं?
इसमें तो हम यही चाहते हैं कि इस तरह से इतना छोटा मासूम बच्चा है सर मेरा, 7 साल का है अभी ये, अगर इसके साथ कुछ गलत हो जाता तो हम क्या करते इसके लिए।
ये बच्चा आपका कौन सी कक्षा में पढ़ता है?
कक्षा 3 में पढ़ता है सर।
कक्षा 3 में पढ़ता है।
हाँ
तो प्रिंसिपल सर ने इन्हें बंद करा रखा पूरा दिन।
जी, प्रिंसिपल सर ने इन्हें बंद करके रखा था और हमारे जाने पर वो भाग गए, बात नहीं करी। काफी फोन करे मैंने, अननोन नंबर से जब करा तब उन्होंने उठाया फोन।
अच्छा, और किसी टीचर ने भी बच्चे को मारा या कुछ?
हाँ, इनकी टीचरें वो तो आए दिन करती रहती हैं इस काम को, तो हमने तो यही सोचा था कोई बात ना, बच्चा है अनडिसिप्लिन करता होगा तो कर देती होगी टीचर इनको थोड़ा बहुत।
अच्छा, एक नॉनवेज का जिक्र और चल रहा था वहां पर कि ये नॉनवेज लेकर आता था।
जी सर, नॉन वेज तो आप इनसे पूछिए ही बताएंगे क्या क्या जी करेंगे।
बेटा, नॉनवेज लेकर जाते थे कभी आप?
मैं नॉनवेज खाता भी नहीं हूँ, मैं सब्जी भी नहीं खाता हूँ।
सब्जी खाते हो। अच्छा, आपको किस किस टीचर ने मारा बेटा?
प्रिंसिपल सर ने मारा था, प्रिंसिपल मैडम ने।
प्रिंसिपल मैम ने, सर ने मारा था आपको, और किसी और टीचर ने भी मारा था?
क्लास टीचर मारते थे।
क्लास टीचर भी मार रहा था। अच्छा, हम आपको ये आश्वासन दिलाते हैं, समाजवादी पार्टी के लोग, हमें आज यहाँ महबूब अली साहब ने भेजा है, क्योंकि वो उम्रे पे हैं तो, लेकिन उन्होंने फिर भी हमें यहाँ पर भेजा है। हम आपके साथ पूरी समाजवादी पार्टी और पूरा महबूब अली साहब का परिवार आपके साथ खड़ा है। जो भी आप कार्रवाई चाहती हैं वो कार्रवाई होगी और सख्त से सख्त इन दोषियों को सजा मिलेगी।
हम तो सर यही चाहते हैं कि कल अगर हमारे बच्चों को कुछ हो जाता तो ये लोग हमें कहाँ से देते, और हम तो आए दिन ये चीज़ें देखते भी रहते हैं, स्कूल में न्यूज़ें काफ़ी आती हैं इन चीज़ों की, आज बच्चे के ये हो गया वो हो गया। मेरा तो बच्चा चला जाता, उनका क्या बिगड़ता। उन्होंने जिस तरह से इन्हें कैद रखा और हमारे जाने पर भी वो भाग गए, बात नहीं करी हमसे। डायरेक्टर मैम थी भावना सैनी, उनसे हमने बात करनी चाहिए तो वो भी उठ के दूसरे रूम में चली गई, उन्होंने हमसे बात नहीं करी, वो भी भाग गई एक तरह से हमारे बात सुन के, हमें देख के बिल्कुल बात नहीं करी।
ठीक ठीक है, ठीक
और काफ़ी कॉल करा हमने करा, इनके पापा आउट ऑफ स्टेशन है, उनसे फ़ोन करवाया हमने, पर उनका भी कोई कॉल नहीं उठाया।
जी।
फिर अननोन नंबर से जैसे बात करी है हमने तो फ़ोन उठाया है। जैसे ज़्यादा मिस कॉल इनके पापा की देख के की वजह से उन्होंने कहा कि मैं ड्राइविंग कर रहा हूँ, इनके पापा को मैसेज करा मैं ड्राइविंग कर रहा हूँ, बाद में आपको कॉल करता हूँ।
Public school, Hilton public school, Hilton public school. प्रधानाचार्य को गिरफ्तार करो, प्रधानाचार्य को, प्रधानाचार्य को। Public school, Hilton public school.
प्रकरण है, बहुत ही गंभीर प्रकरण है, क्योंकि हमारे जो आने वाली नस्ल है उनके ऊपर जो है गलत आरोप प्रत्यारोप लगाकर स्कूल के ख़ास प्रधानाचार्य जिनके गुरु की संज्ञा दी जाती है, उन्होंने उस छोटे से मासूम बच्चे के ऊपर जो इल्ज़ामात लगाए हैं धार्मिक उन्माद के, वो गलत है और हम उसकी कड़े शब्दों में निंदा करते हैं। हमने इस तमाम प्रकरण को केंद्रीय मंत्री, शिक्षा मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान जी को इसका ज्ञापन उप जिलाधिकारी महोदय amroha के माध्यम से प्रेषित किया है और ये शिक्षा निदेशक जो इसके CBSE board से मान्यता प्राप्त है, वहाँ के डायरेक्टर को भी हमने भेजा है कि ऐसे प्रिंसिपल को गिरफ्तार किया जाए, उसके ख़िलाफ़ मुकदमा धार्मिक उन्माद भड़काने का लगाया जाए, क्योंकि जो शिक्षा का मंदिर है उसके ऊपर लोगों को अपने बच्चों के भविष्य के निर्माण के लिए वहाँ पे भेजते हैं और इस प्रिंसिपल ने उसके ऊपर जो धार्मिक उन्माद भड़काने के नारे और इस टाइप से व्यक्तिगत टिप्पणी की है, जो हमारे एक हिंदू मुस्लिम संस्कृति है amroha की, बल्कि हिंदुस्तान की, उसको ठेस पहुंचाने का कार्य इस प्रिंसिपल ने किया। तो लिहाजा हमने मांग की है कि तुरंत किसी निष्पक्ष अधिकारी से इसकी जांच कराई जाए और ऐसे प्रिंसिपल के ख़िलाफ़ केस दर्ज करके उसको FIR की जाए और उसको इसकी सज़ा दी जाए। और इसके साथ ही ये भी हमने कहा कि ये हमारा प्रकरण बिल्कुल सही है तो इस स्कूल की मान्यता भी रद्द की जाए।
दोस्तों, आपने वीडियो देख लिया, अब आप फैसला कीजिए, क्या इतना छोटा बच्चा इस तरह की हरकतें कर सकता है, मंदिर तोड़ने की बातें कर सकता है? आपकी इस वीडियो के बारे में क्या राय है, हमें comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। तब तक के लिए मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।